Hey guys, welcome to our channel join M N S Academy. आज के वीडियो में हम जो ल्यूसेंट जीके कर रहे हैं उसका हम टॉपिक थ्री करने वाले हैं। ये थर्ड सेशन है। इससे पहले मैंने दो सेशन आपको दे दिए, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप देख सकते हो, ताकि आपका सीक्वेंस में चलता रहे और जो मैं टॉपिक करवा रही हूँ आपके क्लियर भी होते जाए। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं India's border and neighbouring country. तो बुक में एक छोटा सा, जैसे मैंने टेबुलर फॉर्म में सारा करवाया उसी तरीके से इसमें भी है। देखते कैसा है। तो ये है, यहाँ पे लेंथ वाइज जस्ट दिया हुआ है। मैं इसके साथ आपको थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी बताऊंगी, आपको उसको साथ में नोट करते जाना है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले है यहाँ पे देखो कंट्री का नाम दिया है, यहाँ पे लेंथ दी है किलोमीटर्स में कितनी है और वो किसके साथ अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं ये बताया है। ठीक है, तो इंडिया के जो नेबरिंग कंट्री है सबसे पहले बांग्लादेश। बांग्लादेश की लेंथ किलोमीटर में इतनी है, जो कि हमारे लिए कोई मैटर नहीं करता because exam में ये नहीं आता, तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं देखना। ठीक है, मेरी ये पढ़ाने से आपको ये भी फ़ायदा होगा कि काफ़ी बच्चे बोल रहे थे उनके पास बुक है ऑलरेडी, तो बुक है तो आप क्या किया करो, बुक ही ओपन करके बैठ जाया करो जब मैं ये सेशंस लेके आती हूँ। और जिनके पास नहीं है तो वो अपनी कॉपी निकाल के लिख लिया करो, और जो रनिंग नोट्स है वो ले लिया करो। ऑल्सो जो भी बता रही हूँ उसको ध्यान से सुनना है, क्योंकि लास्ट में जो तीन क्वेश्चंस पूछूंगी उसके आंसर्स मुझे सबसे चाहिए, क्योंकि अगर आंसर नहीं मिला तो मैं सेशन स्टॉप कर दूँगी। Guys, if I am putting efforts, मुझे भी चाहिए कि सामने से आप लोग भी पढ़ रहे हो, और क्वेश्चंस तो इसी में से पूछती हूँ, अगर सही में पढ़ रहे हो तो लास्ट में आपको आंसर तो उसका आ ही जाना चाहिए। ठीक है, स्टार्टिंग से करते हैं। तो बांग्लादेश ये नहीं करना। तो कौन कौन से इंडियन स्टेट्स है जिसके साथ इसकी बाउंड्री होती है? वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिज़ोरम, त्रिपुरा एंड आसाम। ये जो बांग्लादेश है इसके कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि करेंसी क्या है, कैपिटल क्या है, पी एम कौन है, ठीक है, या प्रेसिडेंट कौन है। तो इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? ढाका। नोट कर लो कॉपी में। और जो यहाँ पे करेंसी चलती है वो होती है बांग्लादेशी टका या टाका। और यहाँ के जो पी एम है वो है शेख हसीना। तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम चाइना पे। चाइना किस किस के साथ हम बॉर्डर शेयर करता है? जे एंड के के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ, उत्तराखंड के साथ, सिक्किम के साथ और अरुणाचल प्रदेश के साथ। अब चाइना का आता है। चाइना के में जो करेंसी चलती है वो उसको बोलते हैं हम रेन मिन बी। ठीक है, रेन मिन बी। इसकी जो कैपिटल है वो है बीजिंग और यहाँ के जो पी एम है वो है ली क्वैन, ऐसे करके कुछ नाम है इनका, ली क्वैंग। ठीक है, K E Q I A N G. और लेकिन यहाँ पे प्रेसिडेंट पावर में होता है ज़्यादा, पी एम नहीं। तो प्रेसिडेंट का क्या नाम है? श्री जिनपिंग। जैसे कुछ कुछ कंट्री के होते हैं पी एम ज़्यादा एक्टिव होते हैं, प्रेसिडेंट नहीं। तो कहीं कहीं पे होता है प्रेसिडेंट ज़्यादा एक्टिव होते हैं, पी एम नहीं। हमारी कंट्री के मोदी जी जो हैं वही ज़्यादा एक्टिव होते हैं, इधर उधर जाते हैं मीटिंग्स वगैरह में। इन काफ़ी कंट्रीज़ में वैसा नहीं होता, प्रेसिडेंट जाते हैं। नेक्स्ट है पाकिस्तान। पाकिस्तान गुजरात के साथ, राजस्थान के साथ, पंजाब के साथ एंड जे एंड के के साथ बॉर्डर शेयर करता है। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तानी में जो करेंसी चलती है वो होता है पाकिस्तानी रुपीस और यहाँ के जो पी एम है वो है इमरान खान।
नेक्स्ट है नेपाल। नेपाल किस किस के साथ करता है? उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम एंड उत्तराखंड, इतने सारे के साथ करता है। नेपाल की जो कैपिटल है वो क्या है? काठमांडू। नेपाल में जो रुपीस चलती है वो उसे बोलते हैं नेपाली रुपीस। देखो जो हमारे नेबरिंग्स है ना, ज़्यादातर वहाँ पे रुपीज़ ही चलता है, लेकिन जैसे पाकिस्तान का हो गया पाकिस्तानी रुपीज़, नेपाल का हो गया नेपाली रुपीज़, तो वैसे कर देते हैं वो लोग। इंडिया का हो गया इंडियन रुपीज़। और क्या बच गया अब बताना, पी एम। पी एम है यहाँ के के पी शर्मा ओली। अगला है नेपाल तक कर लिया हमने। म्यांमार। म्यांमार किसके साथ करता है? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एंड मणिपुर। तो यहाँ की जो कैपिटल है वो है नेपीटाओ, ठीक है। स्पेलिंग कुछ अजीब सी है उसकी, लिख देती हूँ यहाँ पे, ने पी टाओ, ये है उधर की कैपिटल। और यहाँ पे करेंसी चलती है क्वाथ, ठीक है। और यहाँ के जो पी एम थी वो थी आन सान सूकी, लेकिन उनको अभी हटा दिया गया। और इस कंट्री में ही म्यांमार के ऊपर क्वेश्चन भी आया है अभी रिसेंटली एन डी ए के एग्जाम में, तो आपको म्यांमार के बारे में थोड़ा जान के रखना है क्योंकि यहाँ पे एमरजेंसी लगा दी थी इनकी कंट्री में। और यहाँ की जो पी एम थी आन सान सूकी, उनको हटा दिया गया था। अभी एक्टिंग प्रेसिडेंट जो है वो है मेंट स्वाओ। तो आपको ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो याद रखनी है। Then next है भूटान। भूटान के साथ जो बॉर्डर शेयर करते हैं वो है वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश एंड आसाम। सो भूटान पे आते हैं। भूटान की करेंसी क्या है? नेगिल ट्रम, ठीक है, N G U L T U M, ये होती है यहाँ की करेंसी। यहाँ के जो पी एम है उनका नाम है लोटाई शेयरिंग करके, और जो कैपिटल है उसका नाम है थिम्पू, ठीक है, थिम्पू। अब आगे है अफगानिस्तान, और ये लास्ट है, सात ही दिए थे इसमें। तो ये सिर्फ जम्मू कश्मीर के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। अफ़गानिस्तान में जो गवर्नमेंट चल रही है वो है अशरफ घानी की, ठीक है, और वो यहाँ के प्रेसिडेंट है। यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो होती है अफ़गानी, और यहाँ का जो कैपिटल है वो है काबुल। अब ये मैंने आपको काफ़ी शॉर्ट में बताया और जो इंपॉर्टेंट है वही बताया। आने को कुछ भी आ सकता है क्योंकि पिछले बार नेशनल एनिमल्स पूछे थे अलग अलग कंट्री के, तो वो भी हम कर सकते हैं कि यहाँ का नेशनल एनिमल्स क्या है। अभी के लिए जितना बताया उतना ही याद कर लो। देखो पाँच से दस मिनट का ये सेशंस होते हैं, अगर डेली पाँच से दस मिनट भी दोगे कवर हो जाएगा आपका। जैसे अभी मुझे एक बच्चा बोल भी रहा था कि मैं तो बुक नहीं पढ़ पाता, मुझे बुक पढ़ते पढ़ते नींद आ जाती है। तो बुक है ही इतनी बोरिंग, देखो इसी शेड में पूरी की पूरी बुक है, कुछ पिक्चर्स नहीं है। अगर आप कंटिन्यूसली पढ़ते जाओगे ज़्यादा याद नहीं होगा, सिर्फ फिर वो रट्टा लगाने वाली चीज़ें हो जाएंगी। एक से तीन टॉपिक अगर आप डेली भी ऐसे कर लोगे ना दिन में छोटा छोटा, तो आपका काफ़ी पोर्शन कवर हो जाएगा। एग्जाम तक आपको पता चलेगा कि अच्छा मैंने इतनी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। तो चलो अभी क्वेश्चन टाइम। अभी आपको क्या क्या बताना है, कैपिटल ऑफ बांग्लादेश नीचे कमेंट करके बताना है, करेंसी ऑफ नेपाल बतानी है, और पी एम ऑफ अफगानिस्तान। ये तीन चीज़ें, तीन क्वेश्चंस आपको मुझे नीचे कमेंट करके बताना है।
मुझे सबके आंसर चाहिए गाइस, क्योंकि ये तीनों चीज़ें मैंने इधर ही कवर कर चुकी है। सो, टेलीग्राम पे जुड़ जाना अगर अभी तक नहीं जुड़े हो तो। काफ़ी सारे क्विजेस, पीडीएफ्स एंड बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको यहाँ पे मिल जाएगा, that too free of cost. Then हमारा इंस्टाग्राम पेज आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड येस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching guys, see you all in the next video.